हाय, आज मैं एक बंगाली डिश आलू झींगा पोस्तो लेके आई हूँ। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले आलू और झींगा को धो के हमने कट कर लिया है। पोस्तो को हरी मिर्च के साथ फूलने दे दिया है। कढ़ाई में डाला है मस्टर्ड ऑयल, उसमें डाला है ज़ीरा, मिर्चा, तेज़पत्ता। यहाँ पर आप ज़ीरा के जगह मंगरेला यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि पोस्तों के साथ मंगरेला का फ्लेवर ज़्यादा अच्छा लगता है। बंगाल में पोस्तों की रेसिपी की ने मंगरेला का फ़ोरन दिया जाता है। मंगरेला को बंगाल में कालो जीरो भी कहते हैं। तो पर यहाँ पर मैंने ज़ीरा डाला है। तुरई जो होती है, कमज़ोर इम्यूनिटी वालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद सब्ज़ी है। तुरई में इम्यूनिटी बूस्ट करने की काफ़ी काफ़ी मदद मिलती है। तुरई खाने से इम्यूनिटी बूस्ट करने में काफ़ी मदद मिलती है। तो और तुरई में मैग्नीशियम, विटामिन, आयरन और जिंक जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो इम्यूनिटी को मज़बूत बनाने में काफ़ी मदद करती है। तो देखिए मैंने आलू को हमने डाल दिया है और आलू हमारा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, तब हम इसमें झींगा डालेंगे। तो देखिए हमारा आलू लाल हो चुका है, अब हम इसमें झींगा डालेंगे और झींगा डाल के हमें इसमें थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी चीनी और स्वाद के अनुसार नमक डालना है। इन सारी चीज़ों को दे के हमें इसे ढक के पकने देना है। इसमें पानी नहीं डालना है क्योंकि झींगा में ऑलरेडी पानी होता है, तो ये खुद का पानी छोड़ेगा तो इससे आपकी सब्ज़ी ऑटोमेटिक गल जाएगी। तो देखिए हमने डाल दिया है। आलू झींगा पोस्तो जो होती है ये निरामिष डिश होती है। तो बंगाल में जब भी मतलब सैटरडे के दिन ज़्यादातर घरों में निरामिष सब्जी बनती है, तो उस दिन ये सब्जी बनाना मस्ट रहता है। जैसे आलू पोस्तो, झींगा आलू पोस्तो, भिंडी पोस्तो, इस तरह से जो होती है पोस्तो बाटा, इस तरह की रेसिपी ज़्यादा बनती है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। पोस्तो में के साथ ज़्यादा कुछ मसाला यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि पोस्तो का अपना ही फ्लेवर होता है। तो ढक के हमने इसे पकने दिया है। अब पोस्तो को हमें सिलबट्टे में पीस लेना, आप या चाहें तो मिक्सर ग्राइंडर में भी पीस सकते हैं। सिलबट्टे में पीसने से अच्छा फ्लेवर आता है पोस्तों का। उसके बाद हमें देखिए हमने ये जो तुरई और आलू दिया था ढक के पकने के लिए, तो ये हमारा पक चुका है, गल चुका, सब्जी हमारी ऑलरेडी पक चुकी है। अब हम यहाँ पर पोस्तो जो हमने पीस के रखा है इसे इसमें डाल देंगे और पोस्तो को डाल के हमें पकाना है। पाँच मिनट हमें पकाना है, पोस्तो का कच्चापन हमें हटाना है। तो पोस्तो डाल के हमें इसे पकाना है। और आप चाहें तो अगर तीखा पसंद करते हैं तो यहाँ पर हरी मिर्च डाल सकते हैं। आप चाहें तो आलू भूनते वक्त धनिया ज़ीरा पाउडर हल्का हल्का डाल सकते हैं, बट पोस्तों के साथ कोई भी मसाला यूज़ नहीं करते, सिंपल ही बनाते हैं। ये बहुत अच्छा लगता है क्योंकि पोस्तों का अपना ही एक स्वाद होता है।
इस इस रेसिपी को ज़्यादातर आप रोटी, लूची, पराठा, प्लेन राइस मतलब स्टीम राइस के साथ ये ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। पोस्तो से रिलेटेड जितनी भी सब्ज़ी है बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और बंगाल में तो पोस्तो से बनी सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो देखिए हमारा पोस्तो आलू बन रहा है। तो अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए। कोई बाय।